रोटी बनाने का एक ऐसा तरीका जिस तरीके से अगर आप रोटी बनाकर बच्चे हो बड़े हो किसी को भी दीजिए तो सैकड़ों फायदे होंगे, क्योंकि इस तरीके से रोटी अगर बनाई जाए तो इसमें सर्दी जुकाम होने का कोई भी डर नहीं होता, सर्दियों में ठंड नहीं लगती, प्रतिरोधक क्षमता इतनी बढ़ जाती है कि जल्दी जल्दी आप बीमार नहीं होंगे, गैस की समस्या नहीं होगी, हड्डियाँ इतनी मजबूत होंगी कि जोड़ों में दर्द नहीं होगा, शरीर में फालतू चर्बी नहीं जमेगी, कमजोरी और थकान महसूस नहीं होगी, आपके हेयर्स और स्किन भी काफ़ी हेल्दी रहेंगी ताकि स्किन और हेयर्स की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी।
और क्या हाल चाल है, देर किस बात की, चलिए देखते हैं कुछ नया सा करते हैं कुछ काम की बात।
इस तरीके से रोटी बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ जो चाहिए वो है फ्लैक्स सीड्स। यहाँ पर मैं ले रही हूँ वन स्पून के करीब फ्लैक्स सीड्स, अलसी के बीज। अगर आप ब्यूटी और हेल्थ की प्रॉब्लम को इंटरनल रूप से दूर करना चाहती हैं तो रेसिपीज़ आपको इस चैनल पर मिलती रहेगी। मेरे वीडियो को देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दूसरी जो चीज़ है वो है वन स्पून के करीब ही लेना है अजवाइन। मैं वन स्पून के करीब ही सारी चीज़ों को ले रही हूँ। अगर आप चाहें तो इसे दो से तीन महीनों के लिए बनाकर स्टोर करके रख सकती हैं, ताकि आपको रोज़ रोज़ जब रोटी बनाती हैं तो आपको इसे तैयार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इन दोनों को मिक्सी में अच्छी तरह से पाउडर तैयार कर लीजिए। फाइन पाउडर तैयार करने के बाद आपको इसमें मिक्स कर देना है वन स्पून के करीब सोट पाउडर। इसे हम लोग अदरक का पाउडर भी कहते हैं। तो आपको सोट पाउडर इसमें मिक्स करना है। इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कीजिए, स्टोर करके रख दीजिए। आपको पता ही होगा कि इन तीनों चीज़ों में एंटी इंफ्लेमेटरी, एंटीफंगल, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, इसीलिए ये हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ टू बाउल के करीब गेहूं का आटा। आप चाहें तो यहाँ पर मैदे के साथ भी यूज कर सकती हैं। और इतने में ही मैं वन स्पून के करीब ये तीनों चीज़ों का पाउडर इसमें ऐड कर रही हूँ। अब जिस तरीके से आप आटे गूंथती हैं उसी तरह गूंथ लीजिए और इसी आटे से आप रोटी बनाइए, पूड़ी बनाइए, पराठे बनाइए, जो भी हो, बच्चे हो बड़े हो, किसी को भी दीजिए, आपको इस सारे बेनिफिट्स इस आटे से मिल जाएंगे। आप इसे यूज़ कीजिए और अपने अनुभव मेरे साथ कमेंट करके ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो कैसे लगे आज के ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ ऐसे ही वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, थैंक यू.